Hi everyone, welcome to my YouTube channel Sikşah Dikşah तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी वीडियो आज की जो मेरी वीडियो है guys उसमें आपको मिलेंगे Current Affairs December के तो आज की इस वीडियो में हम December के Current Affairs पढ़ेंगे लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजे जल्दी से सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लीजे जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएंगी वीडियो उसकी और इसने साथ अगर अभी तक आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो इसके साथ आप मुझे फेस्बुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हो तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज के अपनी वीडियो जैसे मैंने बताया कि करेंट अफ्यर्स की वीड तीन दिसंबर को दिव्यांगों को सौवलंबी मनाना ही इस लच्छ है इस दिवस्ट का तो और यह मनाया कब जाता है तो डेट है तीन दिसंबर ठीक है नेक्स देख लेते हैं मतलब जो दिव्यांग है वह अपने उपर आत्म निर्भर हो सकें कैसे वह समाज में अच्छा जीवन वितीत कर सकें उसके लिए यह दिवस्ट स्टार्ट किया गया है तो मनाया जाता है तीन दिसंबर को नेक्स देख लेते हैं हाल ही में किस देश ने ओपक की सदस्टा छोड़ने का निश्चाए किया है तो ओपक आप जानते हैं ऐसा संथ है जिसमें जितने भी ऐसे से सब्धानाशाby सब्सक्राइब गुदक Сब्सक्राइर RAW में goру, ismaq banana Dude आइंट हरी, ऊलिक किसीए उपड़ा है और काफी बाहिश कार कीamoa अपना जितना भी अम जो भी महाओ आद सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब करें अब सब्सक्राइब कारा भाम प्राक्तिक गैसे हैं उन पर लगा दिया है ना कि ओयल पर ठीक है तो जो कतर है वो सबसे ज्यादा प्राक्तिक गैस निर्यातक आप बोल सकते हैं या वहां पर उत्पादल सबसे ज्यादा प्राक्तिक गैस निर्यातक नहीं लेकिन उत्पादक के मामले में प्राक्तिक गैसे स अबसे ज़्यादा कतर में उत्पादित होती है और अगर हम ओयल की बात करें अगर हम ओयल की बात करते हैं तो लगबग 2% पूरे वर्ड का जो ओयल है वो कतर में आता है ठीक है तो लेकिन अब जो है कतर ने अपना में फोकस किया है प्राक्टिक गैसों के उपर जो कतर कतर ने छोड़ने का निश्वय किया ठीक है अब आप करते हैं हाल ही में कौन मेक्सिको के नए राश्टपती बने तो मेक्सिको के नए राश्टपती बने है अंड्रेश मैनुवल मैनुवल लोपेज ओब्रादेस ठीक है इनका नाम है अंड्रेश मैनुवल लोपेज ओब्रादेस थोड़ा सा टफ नेम है आपको लेकिन लर्न रखना होगा ये बने है हाल ही में मेक्सिको के नए राश्टपती थीक है अठावनवे करम के राश्टपती है अंड्रेश मैनुवल लोपेज ओब्रादेस ठीक है तो चलिए अब नैक्स्ट क्वेशन देखते है लिखा है भारत की पहली इंजनलेस ट्रेन का नाम क्या है भारत की पहली का नाम है कि ट्रेन 18 ठीक है ट्रेन 18 अब ऐसी पांच और ट्रेन ने बनाई जाएंगी सो करोण की लागत आई है इस ट्रेन को बनाने में तो गाइस यह जो ट्रेन है लगबग 180 किलो मेटर पर इसकी रफ्तार है प्रतिगंटे की और इसके साथ साथ ही अभी यह सुरू भी कर ली गई और ऐसी पांच मैंने बताया कि और ट्रेन इस बनाई जाएंगी सवाई माधोपुर से यह ट्रेन स्टार्ट की गई है ठीक है सवाई माधोपुर जो आपका स्टेशन है वहाँ से ठीक है तो यह है भारत की पहली इंजन-less ट्रेन ठीक है ट्रेन 18 नेक्स्ट वेश् है जो ट्रांसफेट होता है वो दिल के लिए बहुत ही घातक होता है और इस जो अभियान है हार्ट अटेक रिवाइंड अभियान इसका उद्देश यही है कि हमको भारत को समझ लीजे यह जो जित्ता भी हम लोग ट्रांसफेट यूज़ करते उससे मुक्त बनाना है क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिनकी मृतो फ्रांसफेट की वज़े से बहुत सार engagements की इस्का प्रांट है कि ब्रत को इसका मुक्य अग्राइश क्या है मुक्त भारत ठीक है कुल्मलाक के ट्रांसफेट का उत्पादन कम से कम बिल्कुल मिनिममम ठीक है चलिए अब नेक्स देख लेते हैं हाल ही में भारत का वित्त सचिव किसे नियुक्त किया गया तो आईए जानते हैं किसे नियुक्त किया गया देखें नियुक्त किया गया अजय नारायन जा को अजय नारायन जा ठीक है तो यह IPS सरी IS अधिकारी रह चुके हैं मणिपूर के और इन ही को अभी जो है भारत का वित्त सचिव नियुक्त किया गया है ठीक है तो चलिए नेक्स स्थान पर शुरू हुआ तो मैंने आपको बताया था कि भारत और जपान के बीट जो युद अभ्यास होता है मैत्री उसको आपने नाम के बारे में पढ़ा होंगे कि उनके अलग-अलग नाम होते हैं मैंने एक वीडियो भी बनाई थी जुसमें मैंने बोला था कि कुछ यहां पर देखें मैत्री लिखाए आगे शिन्यू मैत्री है तो यहां आपस पूछी गई है कि कहां पर शुरू हुआ है तो जगा है आपकी आग्रा आग्रा पर यह जो युद अभ्यास है वो श्टार्ट हुआ ठीक है तो दोनों देशों के जित्ती भी सेनाएं हैं जो इस अभयास में भाग लेंगी तो उनका आपस में लक्स ही ही होता है इसी लिए चलिए नेक्स देख लेते हैं देखे लिखाए ISSF की जद समीती में शामिल किये जाने वाले पहले भारती कौन है तो यहां से शूटिंग से रिलेटेड क्वेशन है यह तो इनका नाम है पवन सिंग ठीक है यह ISSF की जद समीती में शामिल किये जाने वाले पहले भारती है आपको नाम लाण करना होगा पवन सिंग ठीक है नेक्स्ट क्वेशन है भारती रिजर बैंक के नए गवर्नर बने बहुत इंपोर्टेंट क्वेशन है उर्जित पटेल थे उर्जित पटेल के बाद जो आप बने है आप लोगों को आता ही होगा लेकिन फिर भी अगर नहीं अनके पता है तो इसको लर्ण कर लीजे शक्तिकानं दास सनसे मिफायफका निर्मार किस संगठं द्वारा किया गया है दो अगनी 5 मिफायफका निर्मार किया गया है डियार्डियो द्वारा ठीक है DRDO द्वारा और ये सफलता पूरवक इसका किया गया है परिक्षन और कहां से किया गया है ओडीशा के अब्दुल कलान दीप से किया गया है ठीक है DRDO द्वारा इसका निर्माण किया गया है अग्नि फाइफ मिसाइल का और चलिए नेक्स देख लेते हैं विष्यव बैंक के अनुसार भारत को कितनी प्रेशन रास का मतलब होती है हमारे जो भी नागरीखें रहें जो की इंडिया के निवासी हैं लेकिन वो रहे हैं कहीं और रहे रहे हैं किसी दूसरे देश में तो वो जितनी भी राश्री इंडिया को भेजेंगे वो उनका रेमिटेंस है तो वो रेमिटेंस भारत को मिल रहा है असी अरब डॉलर का जो कि सरवाधिक है ठीक है असी अरब डॉलर इसके बाद आपका चाईना फिलिपिनस वगरा ये सब हैं लेकिन यह भारत को है वो बहुत ज़ Hills한다 ही अपनिदो देखिसे हुआ तो असी अरब डॉलर का रेमिटेंस मिल रहा है भारत को ठीक है तो यह एक अच्छी चीज़ है और लॉन करने वाली चीज़ है सरवादिक मिल रहा है नेक्ट देख लेते हैं देख लिखा है अंतर राश्ट्री परवत दिवस 2018 की थीम क्या है देखे परवत बहुत ज़्याद है ठीक है उसकी थीम क्या है परवत आवश्यक है अच्छा इसके साथ मैं बता दू यह अंतर राश्ट्री परवत दिवस कब है तो यह मनाया गया था ग्यारा इसको इंग्लिश में मैं लिख दू ग्यारा दिसमबर ठीक है ग्यारा दिसमबर को अंतर राश्ट्री परवत द जरूर आती है आपके एक्जाम में ठीक है अब देख लेते हैं देखे लिखाए हाल ही में मुश्रीरूल हसन का निधन हुआ वे किस चेत्र से जुड़े हुए थे तो कोई भी बड़ी हस्ती चाहिए वो सिक्षा से रिलेटेड हो चाहिए वो पॉलिटिक से रिलेटेड हो चा जाते हैं क्योंकि यह अच्छा टॉपिक मना जाता है तो जब भी कभी ऐसा कुछ होता है तो उसको आप जरूर लर्न कर लीजे क्योंकि यह एक इंपोर्टेंट चीज हो जाती मैंने हमेशा बोला वीडियो में कि अगर किसी की डेथ है किसी इंपोर्टेंट पर्सन की हुई और साथ में ऐसी कुछ बुक्स जो हिस्ट्री से रिलेटेड हैं इंडिया की हिस्ट्री के बारे में बताती हैं ऐसी कुछ बुक्स लिखी है नोने और यह जुड़े हुए थे सिक्षा के छेत से और मैंने बताया कि कहां के जामिया मिलिया इस्लामिया कॉलेज के पूर अभी दिसंबर के मैं एक वीडियो और लाओंगी जिसमें दिसंबर का और डेटा कम्प्रीट करने के कोशिश करूंगी वह सकता हूँ दो वीडियो लाओं दिसंबर के लिए क्योंकि बहुत कुछ इंपोर्टेंट हुआ है दिसंबर में उसके बाद तो 2019 स्टार्ट ही हो पाती तो कम से कम आपको मंत ली मैं उस पूरे मंत की दो-तिन वीडियो तो देई सकू करेंट अफेर्स की तो गाइज इसी बात के साथ आज की वीडियो यही पे एंड होती है यह वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा वीडियो को लाइक करना मत बूल तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए सीखते रहें पढ़ते रहें सिक्षा दिक्षा के साथ